नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the News में। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट से बैक टू बैक दो बड़े फैसले आ रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि News एंकर पत्रकार Sudhir Chaudhary को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है और उन्हें गिरफ्तारी जो है झारखंड में जिस तरीके से जो आदिवासी से जुड़ा मामला था उस मामले में उन्हें राहत जो है दे दी गई है और इस मामले में उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट से ही arvind kejriwal को बड़ा झटका लगा है। Dhruv Rathee का वीडियो शेयर करने को लेकर ये झटका लगा है, जहां पर अब माफी जो है arvind kejriwal को मांगनी होगी और माफी मांगने के लिए उन्हें समय जो है दिया गया है। क्या है पूरा माजरा विस्तार से समझेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं News एंकर Sudhir Chaudhary की। तो आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने टीवी के News एंकर Sudhir Chaudhary को बड़ी राहत मिल गई है। झारखंड में News एंकर Sudhir Chaudhary के खिलाफ जो है केस दर्ज किया गया था और आज देश की सबसे बड़ी अदालत ने Sudhir Chaudhary की गिरफ्तारी से उन्हें राहत दे दी है। Sudhir Chaudhary के खिलाफ राष्ट्रीय आदिवासी संघ से जुड़े युवाओं ने शिकायत दर्ज कराई थी। Sudhir Chaudhary पर आदिवासियों के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करने का जो आरोप है वो लगाया गया था और ये आरोप कैसे लगा है, इसके पीछे की बैक स्टोरी क्या है, जरा समझिए। तो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren को ED ने जो मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में गिरफ्तार कर लिया था, तो जेएमएम के कार्यकारी अध्यक्ष hemant soren को पांच दिन की ED हिरासत में भेजा गया था। उन्हें इकतीस जनवरी को भूमि घोटाले संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED ने गिरफ्तार किया था। इसके बीच ED द्वारा सोरेन की गिरफ्तारी के बाद उन पर ऑन एयर की गई टिप्पणी के लिए एक आदिवासी समूह ने वरिष्ठ पत्रकार Sudhir Chaudhary के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद वरिष्ठ पत्रकार ने माफी भी बाकायदा मांगी थी। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम के तहत पुलिस में शिकायत दर्ज की गई। आज तक के एंकर Sudhir Chaudhary के खिलाफ रांची के एससी एसटी थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई थी। दरअसल पत्रकार चौधरी ने यानी Sudhir Chaudhary ने झारखंड के पूर्व CM hemant soren के खिलाफ एक खबर चलाई थी, जिसमें उन्होंने उनके लिए एक भाषा का प्रयोग किया था और इसी बात को लेकर उन पर कार्रवाई की गई थी, जिसके बाद अपने माफीनामे में उन्होंने कहा कि hemant soren की आलोचना करना आदिवासियों की आलोचना या अपमान नहीं माना जा सकता। hemant soren पर क्या कहा था उन्होंने? एफआईआर में कहा गया कि आज तक के चैनल के एंकर Sudhir Chaudhary ने अपनी खबर में कहा कि hemant soren को चार्टर्ड प्लेन और सुविधा युक्त जिंदगी जीने की आदत लग गई है, पर CM पद जाने के बाद हालत बदल गए हैं। अब उन्हें जंगल में आदिवासी की तरह रहना पड़ेगा, जैसा वे तीस चालीस साल पहले रहा करते थे। उनके लिए काफी मुश्किल होगा। आदिवासी समाज को और पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren के बारे में इस बात को लेकर हिंदी News चैनल आज तक के जो ये आप कह सकते हैं कि ब्लैक एंड व्हाइट जो इनका शो है, प्राइम शो है, उसके एंकर Sudhir Chaudhary द्वारा ये टिप्पणी की गई थी और शिकायत में यह भी कहा गया कि ऐसा लगता है कि Sudhir Chaudhary जातीय विदेश के ग्रसित एक व्यक्ति हैं, जिनकी नजर में आदिवासियों का मतलब पिछड़ापन और जंगली होता है। उनके इस अभद्र टिप्पणी से पूरा आदिवासी समाज आहत है और हम लोग उनको बताना चाहते हैं कि आदिवासी समाज जंगली नहीं है। आज देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, जो देश के पूरे जुडिशरी सिस्टम की अभिभावक भी है। आदिवासी सेना ने इकतीस जनवरी को प्रसारित prime time show black and white के दौरान सोरेन पर एससी एसटी समुदाय पर चौधरी की टिप्पणी का हवाला देते हुए रांची में शिकायत दर्ज की थी।
तो आप देख सकते हैं कि ये मामला कितना ज़्यादा अगर आप कहेंगे उलझ गया था, जिसके बाद ये मामला दिया गया था, अब सारी चीज़ें हुई। अब इसके बाद आपको बता दें कि Sudhir Chaudhary की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल लीव एप्लीकेशन लगाई गई थी। झारखंड हाई कोर्ट ने Sudhir Chaudhary के खिलाफ आगे की कार्रवाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था और मामले के आगे की सुनवाई के लिए अप्रैल में इसे सूचीबद्ध किया था। इसके बाद Sudhir Chaudhary ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका जो है लगाई थी। अदालत में Sudhir Chaudhary की तरफ से मौजूद वरिष्ठ वकील सिद्धार्थ जो है लूथरा ने दलील देते हुए कहा कि एससी एसटी एक्ट के तहत याचिकाकर्ता के खिलाफ प्रथम दृष्टया कोई मामला नहीं बनता है। आदिवासी सेना ने Sudhir Chaudhary के खिलाफ केस जो है दर्ज कराया था, जिसके बाद अब उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट से Sudhir Chaudhary को यह बड़ी राहत दी गई है। अब दूसरी तरफ हम बात कर लेते हैं arvind kejriwal की, क्योंकि अब arvind kejriwal को भी जो है बड़ा झटका सुप्रीम कोर्ट से लगा है और उन्हें अब माफीनामा देना पड़ेगा। और अब ये माफीनामा उन्हें किस मामले में देना पड़ेगा ये भी जरा समझ लीजिए। मानहानि से जुड़े एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal से शिकायतकर्ता को माफीनामा देने को कहा है। केजरीवाल ने इससे पहले माना था कि यूट्यूबर Dhruv Rathee का एक वीडियो रिट्वीट करना उनकी गलती थी। कोर्ट ने कहा कि शिकायतकर्ता इस बात पर विचार करे कि उन्हें यह माफीनामा स्वीकार है या नहीं। हम 13 मई को आगे सुनवाई करेंगे, पर यूट्यूबर Dhruv Rathee के वीडियो वाले एक ट्वीट को रिट्वीट करने के मामले में 2018 में यह केस जो है दर्ज हुआ था। उस वीडियो में विकास संस्कृत्यान नाम के व्यक्ति इनके बारे में अपमानजनक बातें कही गई थी। दिल्ली हाईकोर्ट ने यह कहते हुए मुकदमा रद्द करने से मना कर दिया कि Twitter पर केजरीवाल को बड़ी संख्या में लोग फॉलो करते हैं। उन्होंने शिकायतकर्ता के खिलाफ कही गई अपमानजनक बातों की पुष्टि किए बिना उसे रिट्वीट किया और करोड़ों लोगों तक फैलाया। आपको बता दें कि निचली अदालत में चल रहे मामले पर रोक लगे। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत पर चल रहे मुकदमे पर अंतरिम रोक लगा रखी है। अगली सुनवाई तक यह रोक जारी रहेगी। इसके पहले 26 फरवरी को मामले की सुनवाई के दौरान arvind kejriwal ने सुप्रीम कोर्ट में माना था कि उनसे गलती हुई है। तब पीठ ने यह निर्देश दिया था कि निचली अदालत कोई भी कठोर कदम नहीं उठाएगी और सुनवाई की अगली तारीख तक मामले पर सुनवाई नहीं की जाएगी। पीठ ने पूछा कि इस मामले को देखने के दो तरीके हैं, एक तो ये कि समर्थन है और दूसरा ये कि आपने इंटरनेट पर कुछ पाया और उसे ट्वीट कर दिया और यह आपके खिलाफ जाता है। मामला क्या है थोड़ा स्पष्ट तरीके से आप समझ लीजिए। दरअसल सुप्रीम कोर्ट arvind kejriwal की याचिका पर सुनवाई कर रही थी, जिन्होंने मई 2018 में यूट्यूबर Dhruv Rathee द्वारा शेयर किए गए कथित मानहानिकारक वीडियो को रिट्वीट किया था। इसके बाद उन पर आपराधिक मानहानि का मामला शुरू किया गया था। इस संबंध में निचली अदालत से केजरीवाल को समन जारी हुआ था, जिसे रद्द कराने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे। Dhruv Rathee ने 2018 में एक ट्वीट पोस्ट कराई। सपोर्ट Narendra Modi के नाम से Twitter पेज के संस्थापक और संचालन पर BJP IT cell part two जैसा व्यवहार करने का आरोप लगाया था और केजरीवाल ने इस ट्वीट को रीट्वीट कर दिया था। जी हां, राठी ने 2018 में एक ट्वीट पोस्ट कर I support Narendra Modi नाम के Twitter पेज के संस्थापक और संचालन पर BJP IT cell part two जैसा व्यवहार करने का आरोप लगाया था। केजरीवाल ने इसे फिर रिट्वीट किया था, इस ट्वीट को रिट्वीट किया था और उस वक्त ही उनके ऊपर ये मामला, यूँ कहिए कि ये जो केस है ये किया गया था। और अब इस केस में अरविंद केजरीवाल को माफी मांगनी पड़ी। उस वक्त भी अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि उनसे गलती हुई है, उनसे मिस्टेक हुई है और इस मिस्टेक की जो है भरपाई उन्हें करनी है। और अब कोर्ट ने भी ये चीज़ कहा है कि उनसे यह गलती हुई है और समय रहते उन्हें इन गलतियों को सुधारने की बहुत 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 ज़्यादा आवश्यकता है। तो आप समझ सकते हैं कि back to back supreme court से दो बड़े फैसले आए। एक फैसला आया है जो है एंकर Sudhir Chaudhary को लेकर, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने एंकर Sudhir Chaudhary को बड़ी राहत दी है, गिरफ्तारी से उन्हें राहत दी है। मामला जो है आदिवासी और झारखंड से जुड़ा हुआ है, जहां पर उनके खिलाफ जो है मामला दर्ज कराया गया था, एफआईआर दर्ज कराई गई थी। कहा जा रहा था कि उन्होंने जो बयान दिया है आदिवासियों के खिलाफ विरोधी वो बयान बताया जा रहा था, जिसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट से Sudhir Chaudhary को राहत मिली है, गिरफ्तारी नहीं होगी उनकी, इस पर उस पर रोक लगा दी गई है। मामले की सुनवाई जो है उसे अब आ, और आगे जो है बढ़ाया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ केजरीवाल को Dhruv Rathee वाले मामले में झटका लगा है और उन्हें जल्द जो है इस मामले पर माफी भी अब देनी होगी और उसके लिए थोड़ा समय सीमा जो है उन्हें दिया गया है। तो साफ तौर पर बैक टू बैक दो बड़े फैसले, वो भी सुप्रीम कोर्ट से, जिसके बारे में हमने आपको विस्तृत जानकारी जो है वो दी है। तो ऐसे में हमने आपको ये जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है। इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।